दोस्तों, अगर आपके सेटो बॉक्स में चैनल स्कैन करने पर बहुत कम आते हैं या फिर कुछ चैनल Weak Signal बताते हैं और कुछ No Channel बताते हैं और कुछ नहीं चल पाते हैं, तो आपको किस सेक्शन में काम करना चाहिए वो आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बता दूंगा। ये सेट बॉक्स में यही प्रॉब्लम आ रही है। इसमें कस्टमर ने एल एन बी भी चेंज करवा दी है और जो एंटीना से सिग्नल बिल्कुल प्रॉपर मिल रहे हैं और इस बॉक्स को किसी और की छतरी के साथ में भी स्कैन कर लिया है तो भी प्रॉब्लम सेम वही की वही है, यानी कि टोटल बॉक्स से ही प्रॉब्लम है। तो ये जब प्रॉब्लम बनती है तो आपको क्या करना चाहिए, चलिए आज आपको डिटेल से बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिए। अगर आप हमारे व्हाट्सएप चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको दे दूंगा, तो जुड़िए, वहां पर अपडेट मैं देता रहता हूं। अब यहाँ पर देखिए हमारा सेटो बॉक्स बिल्कुल ऑन है और बाकी सब कुछ इसमें वर्क कर रहा है। अब यहाँ पर ये जो प्रॉब्लम बहुत छोटी है, इसका सॉल्यूशन भी बहुत छोटा सा है। चलिए डिटेल से बताता हूँ। अब देखिए, किसी भी सेटो बॉक्स में जब भी प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले आपने इसकी वोल्टेज चेक करनी है। इसको मैंने डीसी 200 पर रख लिया है। अब वोल्टेज देखिए कैसे चेक करनी है, मैं आपको बताता हूँ। ये इसका सप्लाई है और ये इसका कार्ड है। सप्लाई पे आउटपुट में कुछ वोल्टेज लिखी हुई रहती है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर लिखा है 3.3 वोल्ट, 3.3 वोल्ट ये ग्राउंड का है जो कि इसकी बॉडी के साथ में कनेक्ट रहता है। ये 12 वोल्ट, 24 वोल्ट, लास्ट में 5 वोल्ट। तो इतने इसमें वोल्टेज लिखे हुए हैं। तो यहाँ पर सभी वोल्टेज हमें चेक करने हैं, सभी वोल्टेज प्रॉपर बन रहे हैं कि नहीं ये चेक करने हैं। तो जहाँ पर जी या ग्राउंड लिखा है इस ब्लैक प्रोब को वहाँ पर टच करना है। अगर वहाँ पर टच नहीं करे तो इसकी बॉडी के साथ में टच करना है, तो ग्राउंड यहाँ से भी से मिल जाता है। इतना करने के बाद आप किनारे से स्टार्ट करेंगे वोल्टेज को चेक करना। यहाँ पर 3.2 वोल्ट बन रही है, बिल्कुल ठीक है, 3.3 नहीं भी दिखाता है, 3.2 पर भी काम चल जाता है। इसके बाद अगली है ग्राउंड की, ग्राउंड को छोड़ के 12 पे चेक कीजिए। एक सेकेंड, 12 पे चेक करनी है तो 12 की जगह 16 वोल्ट दिखा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। 12 की जगह 16 वोल्ट दिखाएगा तो घबराइए मत, इतना दिखाता ही है, थोड़ा सा बढ़ के आती ही है। 24 वोल्ट वाले पॉइंट में हम चेक करें, 24 वोल्ट ठीक है, सही दिखा रहा है। सबसे लास्ट में हम चेक करते हैं 5 वोल्ट वाले पॉइंट में 3 वोल्ट, 3.2 वोल्ट दिखा रहा है। अब यहाँ पर 5 वोल्ट की जगह 3.2 वोल्ट दिखाने का मतलब है कि यहाँ पर एक जेनर डायोड लगी है जिसकी वजह से ऐसा हो रहा है। ऐसा कुछ सप्लाई में होता है जिसमें जेनर लगी हुई रहती है और जिसमें जेनर नहीं लगी रहती है 5 वोल्ट के पॉइंट में 5 वोल्ट ही दिखाता है। तो चीज ये अलग अलग सप्लाई मार्केट में मिलती है, तो ये चीज़ है। अब यहाँ पर सभी वोल्टेज बिल्कुल सही है, तो प्रॉब्लम है कहाँ से? देखिए प्रॉब्लम यहाँ पर आप देखिए, पहले इसमें ग्राउंड कर लेता हूँ, तो प्रॉब्लम यहाँ से नहीं है। अब यहाँ पर चेक करना है, देखिए यहाँ पर चेक करना है, यहाँ से चेक करते हुए चलेंगे तो देखिए जहाँ पर 3.3 वोल्ट वाला पॉइंट था वहाँ पर 2.9 दिखा रहा है। ये वही वायर है, यहाँ पर दिखा रहा है 3.2 वोल्ट, ये 2 3 भी दिखा रहा है किसी किसी टाइम पे, और यहीं पर वो वायर इस वाले पॉइंट पे कितना दिखा रहा है 2.9 वोल्ट। कितना ड्रॉप हुआ है देख सकते हैं आप। यानी कि इस वायर में कार्बन लगने की वजह से इसका रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, जिसकी वजह से वोल्टेज ड्रॉप होती है। या फिर इंटरनली कार्बन नहीं भी लगा हो तो इसकी रेजिस्टेंस बढ़ने से वोल्टेज ड्रॉप होने लगती है। तो यहाँ पर 2.9 दिखा रहा है और वो 3.3, यानी कि अंतर कितने का है, दो तीन पॉइंट दो तीन वोल्ट का अंतर है। बाकी की वोल्टेज हम चेक करेंगे, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, यहाँ पर ठीक दिखा रहा है 3.3 वोल्ट, जो 5 वोल्ट वाला पॉइंट था वो बिल्कुल सही दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पर ये वाला देखिए यहाँ पर और यहाँ पर बिल्कुल सेम ही दिखा रहा है। और अगले जो 12 वोल्ट में चेक करेंगे, सॉरी 24 वोल्ट में चेक करें, 24 सही दिखा रहा है, 12 बिल्कुल, 12 की जगह पर यहाँ पर 14 आ रही है, 12 भी ड्रॉप कर रहा है यहाँ पर, देखिए यहाँ पर 15 दिखा रहा है, यहाँ पर ये भी ड्रॉप कर रहा है, अभी ठीक है। लेकिन ये जो लास्ट वाला पॉइंट है वो जिसमें 3.3 वोल्ट बननी चाहिए वहां पर ड्रॉप कर रहा है, देखिए 2.8 दिखा रहा है। इसका मतलब है कि इस वायर की प्रॉब्लम है यहाँ पर। या तो आप इस कनेक्टर को पूरा चेंज कर लो वायर को, ये अगर आपके पास है तो चेंज कर लो, नहीं है तो यहाँ से 3.3 वोल्ट के पॉइंट से नीचे से एक वायर को सोल्डरिंग करके उठा लो और यहाँ पर इसके नीचे वाले पॉइंट पर सोल्डरिंग कर लो। बस सिर्फ एक ही वायर में प्रॉब्लम आ रही है जिसकी वजह से दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। अब यहाँ पर देखिए एक चीज मैं आप, आपको और दिखा दूं, अगर यहाँ पर वोल्टेज आपकी सही बनती है, कुछ केसेज में क्या होता है कि अगर वोल्टेज यहाँ पर सही बनती है तो फिर यहाँ पर इस रेगुलेटर की भी प्रॉब्लम होती है। तो रेगुलेटर में क्या होता है, यहाँ पर देखिए बीच वाले पॉइंट में चेक करोगे तो वहां पर आपको 1.7, 1.8 मिलनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं मिलता है, रेगुलेटर में देखने को नहीं मिलता है, तो इस रेगुलेटर की भी प्रॉब्लम हो सकती है। ये रेगुलेटर आपको दिख रहा है, इस रेगुलेटर यहाँ पर क्यों लगाया गया है, वहां से 3.3 वोल्ट इस पॉइंट में आती है और ये 3.3 वोल्ट ये रेगुलेटर पे जाती है और ये रेगुलेटर उसको रेगुलेट करके 1.8 वोल्ट बनाता है। वैसे 7 ही आपको देखने के लिए मिले तो घबराइए मत। तो 1.8 वोल्ट का रेगुलेटर होता है, तो 1.8 वोल्ट या 7 वोल्ट ये बना के इन आईसीज को देता है, ठीक है। तो ये रेगुलेटर अपना काम सही तरीके से कर रहा है, लेकिन यहाँ पर जो है 3.3 वोल्ट सही नहीं बन पा रही है और ये 3.3 वोल्ट इन आईसीज को जाती है। ये आईसीज ऑन होने के लिए या अपना सही तरीके से काम करने के लिए 3.3 वोल्ट इनको चाहिए होती है, यानी कि इनको दो वोल्टेज चाहिए होती है, 1.7 वोल्ट और 3.3 वोल्ट। तो यहाँ पर दो वोल्टेज अगर आपकी सही बनती है तो ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपका यहीं पर है, तो सॉरी ये प्रॉब्लम कभी नहीं आएगी। तो ये वोल्टेज पहले हमने बनानी है 3.3 वोल्ट, क्योंकि 3.3 वोल्ट का भी काम आईसीज में होता है। अब यहाँ पर दो चीज़ हैं, या तो आप एक वायर चेंज कर लीजिए या फिर इसको कनेक्टर को निकाल के साफ कर लीजिएगा। इसमें कहीं कार्बन वगैरह तो नहीं लगा है, ये ज़रूर देख लें। चलिए मैं पहले स्विच को ऑफ कर लेता हूँ और यहाँ पर इसको साफ कर लेता हूँ।
अब देखिए एक चीज़ और यहाँ पर काफ़ी लोगों के सेट बॉक्स में एक कंडीशन और बन सकती है, वो भी आपको बताऊंगा। पहले ये करके दिखा देता हूँ आपको, है ना। चलिए कनेक्टर लग चुका है, इसको ऑन करते हैं और देखते हैं अब वोल्टेज में कुछ बढ़ोतरी हुई या फिर वही है। अभी भी वही है, मुझे यहाँ पर वायर देना ही पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पर, चलिए वायर तो दे दूंगा इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करने के लिए, लेकिन एक चीज़ आपको बताता हूँ, अगर आपके सेटो बॉक्स में सिर्फ एक वोल्टेज यहाँ पर प्रॉब्लम कर रही हो, उसके लिए तो आप या तो वायर चेंज कर सकते हैं या फिर उस वोल्टेज में जो कैपेसिटर या फिर जो डायोड लगी हुई है उसको आपने चेंज। देखिए 3.3 वोल्ट के लिए ये डायोड लगी हुई है, इस डायोड के वीक होने की वजह से भी प्रॉब्लम होती है, लेकिन यहाँ पर इस डायोड की प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर वायर की दिक्कत है, यहाँ पर सही बन रही है, यहाँ पर ठीक नहीं बन रही है, ठीक है। जिन केसेज में अगर यहाँ पर सब कुछ आपकी वायर ठीक हो और यहीं पर वोल्टेज प्रॉपर नहीं बन पा रही है, तो या आप इस डायोड को चेंज करेंगे या इस डायोड के साथ में जो कैपेसिटर लगा है हज़ार माइक्रोफैराड या थोड़ा सा उससे ऊपर के को जो कैपेसिटर लगा हुआ है वो आपको चेंज कर लेना है। तो यहाँ पर देख लेना, जो इस डायोड के साथ में, जो इस डायोड के पॉजिटिव में जो कैपेसिटर लगा हुआ है उसको आप चेंज कर लेना। वैसे मैंने वीडियो बनाया है उसको देख लेना। तो यहाँ पर इनकी प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पर अगर सिर्फ एक वोल्टेज की प्रॉब्लम है तो अगर सारी वोल्टेज ड्रॉप हो रही हैं, अगर 12 वोल्ट भी सही नहीं बन पा रही है या 12 वोल्ट की जगह पे आपको 6 या 7 वोल्ट आ रही है, और अगर 24 वोल्ट की जगह पे आपको 12-13 वोल्ट आ रही है, सभी वोल्टेज अगर डिस्टर्ब है तो यहाँ पर मेन कैपेसिटर को आप चेंज कर लेना जो आपके यहाँ पर लगा हुआ है इस कॉइल के जस्ट बाद। यहाँ पर 450 या फिर 400 वोल्ट का जो कैपेसिटर है मेन कैपेसिटर, उसको चेंज कर लेना। वो वीक होने की वजह से सारी वोल्टेज डिस्टर्ब होती है, बट यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर सिर्फ अपने ये वायर को चेंज करना है। चलिए सबसे पहले हम यहाँ पर कैसे चेंज करेंगे, चलिए आपको अब यहाँ पर देखिए ये जो पॉइंट होता है ये यहीं से कनेक्टेड होगा। देखिए हम इन कार्ड वार्ड को नहीं खोलेंगे, यहीं से हम कनेक्ट करेंगे, इस यहीं से वो कर लेंगे हम। ये देखिए 3.3 वोल्ट यहाँ से जुड़ा हुआ है, तो यहाँ से एक वायर उठाएंगे हम, यहाँ से एक वायर उठाएंगे, यहाँ से एक वायर उठाएंगे और यहाँ पर हम सोल्डरिंग कर देंगे। ये देखिए, ये देखिए इस रेगुलेटर की सबसे लास्ट वाली पिन हमारी इस पॉइंट से जुड़ी है। यहाँ से वायर उठा के इस पर हम सोल्डरिंग कर देंगे। चलिए फटाफट से सोल्डरिंग करके आपको दिखा। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर इस वायर को मैंने जंपर कर लिया है। अब आपको वोल्टेज पहले दिखा देता हूँ। और हाँ, यहाँ पर जो वायर थी ना वो कट कर ली है मैंने। 3.3 वोल्ट की जो वायर थी यहाँ से आ रही थी वो हमने कट कर ली है। अब यहाँ से 3.3 वोल्ट डायरेक्ट इस रेगुलेटर पर जाएगा। चलिए पहले आपको वोल्टेज ही चेक करवा देता हूँ। 3.2 वोल्ट यहाँ पर आ रही है, किसी किसी में 3 भी दिखा रही है, देखिए किसी किसी में 3 भी दिखा रही है। चलिए वोल्टेज को चेक करवा दी। अब आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ जिन लोगों को समझ में नहीं आया।
यहाँ पर क्या है ना, ये जो 3.3 वोल्ट है ये डायोड पर इस पॉइंट पर बनती है और ये पॉइंट नीचे से नीचे से प्रिंट इसका जो बना हुआ है वो इन दोनों पॉइंट्स में जा रहा है, जा रहा है 5 वोल्ट और इसमें इस वाली सप्लाई में इन दोनों पे ही जा रहा है। और जो दूसरी सप्लाई होती है उसमें 5 वोल्ट के लिए अलग और ये वाला अलग होता है। तो इस सप्लाई में इन दोनों में यहाँ से वोल्टेज इसमें पहुँचती है और ये जो वोल्टेज है इस वायर के थ्रू इसमें जाती है और इसके बाद ये रेगुलेटर की थर्ड नंबर की पिन पे जा रही है। एक तरफ से रेगुलेटर रेगुलेट करके इसको 1.7 या 8 वोल्ट बना के इन आईसीज को देता है और दूसरा 3.3 वोल्टेज के लिए यहाँ पर इन आईसीज को अलग से मिलता है, यानी कि दो वोल्टेज इन आईसी को चाहिए होती हैं ऑन करवाने के लिए। 3.3 वोल्ट सिग्नल को इम्प्रूव करता है, बूस्ट करता है। 3.3 वोल्ट अगर प्रॉब्लम होती है, अगर 3 वोल्ट से कम उसमें दिखाई देगा आपको, ये वोल्टेज 3 वोल्ट से अगर कम आएगी तो आपके सिग्नल वीक भी आएंगे, No Signal की भी प्रॉब्लम बनेगी। 3 वोल्ट से नीचे याद रखिए, अगर 3 वोल्ट से थोड़ा सा ऊपर रहता है 3.1 या 3.2 भी रहता है तो भी आपका ये प्रॉब्लम नहीं होगा। तो काफ़ी लोग सोचते हैं कि यार 3.3 वोल्ट का काम सिर्फ सेट को ऑन करने का होता है, नहीं, सिग्नल पे भी बहुत असर इसका पड़ता है। तो प्लीज़ इसको जो है ना इग्नोर मत करना, इस वोल्टेज को आप सही बना लेना, सिग्नल की प्रॉब्लम, डेड की प्रॉब्लम या कोई सी भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से हो जाएगा। और दूसरी बात, अगर यहाँ पर आपके उसमें कोई भी वोल्टेज अगर और प्रॉब्लम करती है, बाकी की सारी वोल्टेज अगर डिस्टर्ब रहती है तो मेन कैपेसिटर को चेंज कर लो, प्रॉब्लम का सोल्यूशन आसानी से हो जाएगा। बाकी I hope कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे हमारी वीडियोस पे ना अच्छे अच्छे कमेंट्स कर लेना और कोई आपको अदर जानकारी से रिलेटेड चाहिए हो तो बताना ज़रूर। वैसे मैंने एस एम पी एस और एक कार्ड पे एक डिटेल वीडियो बना चुका हूँ जिसमें एस एम पी एस की फुल रिपेयरिंग बताई हुई है, उसको भी देखें। एस एम पी एस को रिपेयर करना आप आसानी से सीख जाओगे। देखना सीखना आप ही के लिए हम वीडियोस बनाते हैं और आप ही के लिए हम इतने अच्छे अच्छे टॉपिक देते हैं। टेक केयर, अपना ख्याल रखिए।